लेटेस्ट न्यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। अमेरिका और यूरोप के कई हिस्सों में लाखों लोगों ने सोमवार को पूर्ण सूर्य ग्रहण यानी सोलर एक्लिप्स का नजारा देखा। निन्यानवे साल बाद अमेरिका में दिखने वाले सूर्य ग्रहण के लिए लोगों ने खास इंतजाम किए थे। कई लोगों ने इसके लिए स्पेशल चश्मे ऑर्डर किए थे तो कईयों ने टेलीस्कोप का भी इंतजाम कर रखा था। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने भी सूर्य ग्रहण का लाइव टेलीकास्ट दिखाया। नासा ने इस दुर्लभ घटना को कैप्चर करने के लिए रिसर्च प्लेन, बैलून और वेदर सैटेलाइट्स का यूज भी किया। नासा ने ज्यादातर PHOTOS इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन और वेदर सैटेलाइट से कैप्चर की हैं। एस्ट्रोनॉट पाओलो नेस्पोली ने अंतरिक्ष में मौजूद इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से ये PHOTOS क्लिक की हैं। पाओलो ने PHOTOS को ट्वीट करते हुए लिखा कि इन PHOTOS के लिए कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है। सूर्य ग्रहण को काफी लोगों ने धरती से देखा, लेकिन अंतरिक्ष से क्लिक की गई ये PHOTOS वाकई में हैरतअंगेज हैं। हालांकि नॉर्थ अमेरिका, अफ्रीका और यूरोप के कई इलाकों में आंशिक सूर्य ग्रहण भी देखा गया। इलाकों में आंशिक सूर्य ग्रहण भी देखा गया।